नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं सुरेश एक बार फिर से SURESH ACADEMY में आपका स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, आज हम लेकर आए हैं आपके लिए AWES TGT English 2024 का सेक्शन सी के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपके एग्जाम में पहले से आ चुके हैं वो क्वेश्चन लेकर आए हैं विद एक्सप्लेनेशन दोस्तों, जिससे कि दोस्तों आपको TGT English के जो क्वेश्चन का लेवल है वो पता कर सकें आप दोस्तों। और इसके साथ ही दोस्तों अगर इसके जैसा कोई क्वेश्चन है, इनमें से कोई क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए तो आप आसानी से कर सकें दोस्तों। इसलिए हम दोस्तों आपके लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लेकर आए हैं दोस्तों TGT English के AWES के दोस्तों, जो आर्मी वेलफेयर एजुकेशन सोसाइटी के थ्रू जो TGT English का एग्जाम हुआ था उसी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हम लेकर आए हैं दोस्तों आपके लिए। जो शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन TGT English का दोस्तों। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन ही पैसेज दिया गया है और पैसेज से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन दिए गए होंगे दोस्तों, तो उसके हमें आंसर देना है। तो read the passage given below and answer the question 1 to 2 that follow दोस्तों। तो 1 से 2 तक हमारे क्वेश्चन दिए गए हैं, उनके आंसर देने हमें पैसेज के अकॉर्डिंग दोस्तों। तो पहले तो हम इस पैसेज को पढ़ लेते हैं दोस्तों। News travel fast on social media, जो न्यूज होती हैं वो सोशल मीडिया पर बहुत तेज़ी से ट्रैवल होती हैं। But false stories spread just as quickly as the truth. तो दोस्तों ये पैसेज ये कह रहा है कि दोस्तों जो न्यूज होती हैं सोशल मीडिया पर बहुत तेज़ी से फैलती हैं दोस्तों। इसके अलावा जो गलत स्टोरीज होती हैं, जो फॉल्स स्टोरीज होती हैं, वो सच, सच्ची स्टोरी की थ्रू, मतलब सच्ची स्टोरी की तुलना में थोड़ी ज़्यादा तेज़ी से फैलती हैं दोस्तों। आगे, some of these facts are erroneous, other are deliberate hoaxes. Hoaxes remind us that not everything people post and publish are reliable. But social media, थोड़ा सा हम हटा देते हैं, लिख-, देख लेते हैं। But social media can change our lives for the better. अच्छा जीने के लिए ये थोड़ा सोशल मीडिया चेंज करता है दोस्तों। तो देख लेते हैं दोस्तों इसके अकॉर्डिंग, पैसेज के अकॉर्डिंग जो पहला क्वेश्चन है इसका क्या आंसर होने वाला है देख लेते हैं दोस्तों। तो पहला question news on social media. तो news on social media are reliable, travel fast, are deliberate hoaxes are significant. तो दोस्तों पैसेज के अकॉर्डिंग पहली लाइन में दिया है दोस्तों news travel fast on social media. तो ट्रेवल फास्ट हमारा ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा पैसेज के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का बिल्कुल right answer option number B will be the right answer दोस्तों। तो अब हम आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट को, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों क्या कह रहा है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कह रहा है दोस्तों, क्या कह रहा है, some of these facts are erroneous, the antonym for the underline word in the given sentence. तो दोस्तों इस सेन-, इस जो पैसेज में एक वर्ड दिया गया है इरोनियस, इसका हमें एंटोनियम बताना है। एंटोनियम मतलब विलोम शब्द बताना है। इरोनियस आपके पैसेज में दिया गया है दोस्तों। तो इरोनियस मीन्स दोस्तों होता है क्या, गलत।
गलत होता है। क्या होता है दोस्तों? कोई भी मतलब गलत काम करना, कोई गलत या कोई दोष होना, किसी भी चीज़ में कोई दोष होना। तो इरोनियस क्या होता है? कोई गलत काम या कोई गलत दोष होता है दोस्तों। तो इसके अकॉर्डिंग हमें क्योंकि इसका एंटोनियम बताना है, तो या तो गलत मतलब इसे आप कमी भी कह सकते हो, कमी दोष, तो इसका उल्टा तो भाई दोष रहत ही होगा, दोष रहत होगा या कमी रहत होगा। तो देख लेते हैं इसमें कौन सा हो सकता है दोस्तों, इसमें कौन सा हो सकता है। तो इरोनियस मीन्स होता है दोष या कमी दोस्तों, दोष या कमी या गलत दोस्तों हम कह सकते हैं इसका हिंदी मीन दोस्तों। इसके अलावा फॉल्टलेस, इनएक्यूरेट, इनवैलिड, सरप्राइजिंग। तो दोस्तों आपको पता है सरप्राइजिंग क्या होता है? आश्चर्यजनक, कोई चीज़ आश्चर्यजनक होना सरप्राइजिंग होता है। इनवैलिड क्या होता है दोस्तों? इनवैलिड होता है अमान, जैसे वोट पड़ते हैं तो कुछ वोट अमान्य हो जाते हैं, इनवैलिड हो जाते हैं। इनएक्यूरेट कोई चीज़ गलत होना, कोई चीज़ गलत होना, और गलत की बात की गई है तो इसका इरोनियस का मीन भी गलत है, तो ये तो हो नहीं सकता दोस्तों, अमान्य भी नहीं हो सकता, सरप्राइजिंग तो अलग बात ही हो गई दोस्तों। इसके अलावा फॉल्टलेस, फॉल्टलेस क्या होता है दोस्तों? अगर केवल फॉल्ट की बात की जाए तो तो वो गलत हो जाएगा, तब तो वो गलत हो जाएगा, तब तो ये इसका सिनोनियम बन जाता। लेकिन इसमें फॉल्टलेस की बात की गई है, इसमें फॉल्टलेस लग गया है मतलब दोष रहित, मतलब दोष रहित। और जैसा कि मैंने बताया था दोस्तों, एरोनियस मीन्स है दोष या गलत, तो फॉल्टलेस मीन्स कमी रहित या दोष रहित, तो ये इसका क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल राइट एंटोनियम हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा दोस्तों, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टू का फॉल्टलेस एरोनियस का एंटोनियम दोस्तों। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आशा करता हूँ आपको थोड़ा समझ आया होगा, और अगर आपको समझ आया है दोस्तों तो क्या करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे, और अगर आप चैनल पर नए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे हमारी लेटेस्ट वीडियो तुरंत पाने के लिए और अपनी परीक्षा की तैयारी थोड़ा आसान बनाने के लिए दोस्तों। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन, ये रहा आपके सामने दोस्तों, देख लेते हैं क्या कह रहा है। Choose the correct synonym of the word circumvent. तो दोस्तों अभी एंटोनियम पूछा गया था, अब हमसे पूछ लिया गया है सिनोनियम दोस्तों। तो सरकमवेंट, तो इसका भी दोस्तों हमें क्या पता होना चाहिए, हिंदी मीन पता, पता होना चाहिए, तभी हम इसका आंसर अच्छे से दे पाएंगे दोस्तों। जो सरकमवेंट का मीन होता है दोस्तों, घेर लेना या परिहार, मतलब किसी भी चीज़ को घेर लेना, किसी भी चीज़ को घेर लेना, चारों तरफ से घेर लेना, या परिहार भी कह सकते हो, परिहार तो मतलब किसी भी चीज़ को चारों तरफ से घेर लेना। तो दोस्तों लॉफुली का मतलब क्या होता है दोस्तों, इसमें तो दोस्तों पर्यायवाची पूछा है, मतलब घेर लेना जिसका अर्थ होगा वही हमारा राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो लॉफुली का जो अर्थ होता है दोस्तों वो तो हो जाता है कानूनी रूप से, तो कोई चीज़ कानूनी रूप से देखी जाए उसके लिए हम लॉफुली देखे देखते हैं, लॉफुली बोलते हैं दोस्तों। तो इसका तो ये आंसर होगा नहीं, इसका तो ये सिनोनिम होगा नहीं। बेनिफिट, हमें लाभ हुआ नहीं हुआ, लाभ की बात होती तो हम बेनिफिट कहते हैं दोस्तों। इनकम्पास, इनकम्पास की बात करें तो घेरा, इनकम्पास की बात करें तो घेरा या घेर लेना, घेरा या घेर लेना इसका भी मीन होता है। तो कहीं ना कहीं यही हमारा क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा।
और स्ट्रेट की बात करें तो सीधे, मतलब कहते हैं ना कि भाई अगर कोई रास्ता पूछता है तो सीधे चले जाइए, बिल्कुल स्ट्रेट चले जाइए, या स्ट्रेट लाइन है, जैसे आपने मैथ में पढ़ी होंगी ना स्ट्रेट लाइन, बिल्कुल सीधी लाइन जो होती है, तो स्ट्रेट मीन्स सीधा या सीधे होता है। तो इनकम्पास मीन्स घेर लेना दोस्तों, सरकमवेंट मीन्स भी घेर लेना होता है दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, इसका सिनोनियम बिल्कुल सही हो जाएगा सरकमवेंट का इनकम्पास दोस्तों। तो अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4 ये रहा आपके सामने दोस्तों, देख लेते हैं क्या कह रहा है। Choose the correctly spelled word. तो जो करेक्ट स्पेल्ड है दोस्तों वर्ड, उसे हमें बताना है क्या हो सकता है दोस्तों। ऑब्डुरुट, ऑब्डुरुट, ऑब्डेरुट, ऑब्डुरेट क्या होता है दोस्तों सही? तो दोस्तों ऑब्डुरेट होता है दोस्तों जिसे हम कहते हैं जिद्दी, जिसे हम क्या कहते हैं दोस्तों जिद्दी, मतलब कहते हैं ना कि वो बहुत जिद्दी है दोस्तों। वो कौन? बहुत ऑब्डुरेट है, ऑब्डुरेट पर्सन है। तो वो ऑब्डुरुट नहीं होता है दोस्तों, ना तो ऑब्डारुट होता है, वो होता है ऑब्डुरेट दोस्तों। तो जिद्दी, ऑब्डुरेट जिद्दी होता है दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी ऑब्डुरेट की बिल्कुल करेक्ट स्पेलिंग दी गई है दोस्तों, तो C will be the right answer दोस्तों। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6 ये रहा आपके सामने दोस्तों, देख लेते हैं क्या कह रहा है। Choose the correct option to replace the italicised error word in the sentence. तो दोस्तों जो एरर है वो हमें बताना है कहाँ पर है इस सेंटेंस में एरर दोस्तों, देख लेते हैं। They was been waiting here for the last 3 hours दोस्तों। तो ये तो दोस्तों आपको देख के ही एकदम समझ में आ गया होगा कि कहाँ गलती हो सकती है दोस्तों। अगर आपने दोस्तों प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस पढ़ा है दोस्तों, कौन सा प्रेजेंट परफेक्ट और परफेक्ट कॉन्टिन्यूस अगर टेंस आपने पढ़ा है दोस्तों, तो आपको पता होगा जो सेंटेंस बनता है उसमें क्या होता है दोस्तों, सबसे पहले सब्जेक्ट आता है, सबसे पहले सब्जेक्ट आता है, उसके बाद क्या आता है हैज, हैज या हैव, हैज या हैव बीन आता है दोस्तों, हैज या हैव बीन आता है दोस्तों सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। सब्जेक्ट अगर सिंगुलर है तो हैज बीन आ जाएगा का, और अगर प्लूरल है तो have been आ जाएगा दोस्तों। इसके अलावा हमारी वर्ब आती है, इसके बाद क्या आती है verb with I N G, with I N G आती है दोस्तों। उसके बाद हमारा ऑब्जेक्ट आ जाता है दोस्तों, उसके बाद हमारा क्या आ जाता है ऑब्जेक्ट आ जाता है, रेस्ट सेंटेंस हो जाता है दोस्तों। तो दोस्तों इसके अकॉर्डिंग वाज बीन तो आपने कहीं देखा नहीं होगा दोस्तों लिखा हुआ, तो क्या हो जाएगा दोस्तों have been होना चाहिए, इसके अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए have been, is been नहीं होगा, वर बीन नहीं होगा, केवल बीन नहीं होगा, क्या होगा have been. तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा दोस्तों, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस में क्या होता है हैज बीन या have been लगता है अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट दोस्तों। अगर सिंगुलर है तो हैज बीन और प्लूरल है तो have been, और दोस्तों दे हमारा प्लूरल में आ जाता है तो इसलिए have been के साथ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7 ये रहा आपके सामने दोस्तों, देख लेते हैं क्या कह रहा है।
I dislike spending my time in dash, so I prefer dash clothes made from synthetic fabrics दोस्तों, ये हमसे कह रहा है दोस्तों। तो इसमें दोस्तों जो आएगा इसमें जीरंड आएगा दोस्तों। I dislike spending my time in, gerund use करते हैं दोस्तों। क्या करते हैं हम, जीरंड, यहाँ पर ऐसी जगह पर हम क्या करते हैं, जीरंड यूज करते हैं दोस्तों। जैसे कि spend my time in walking, talking, तो ऐसे यहाँ पे क्या आ जाएगा, आयरन की बात हो रही तो यहाँ पे आ जाएगा आयरनिंग। यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, आयरनिंग। क्या आ जाएगा, आयरनिंग। तो आयरनिंग दोस्तों पहले में नहीं दिया है, दूसरे में भी नहीं दिया है, चौथे में भी नहीं दिया है, तीसरे में दिया है, तो दोस्तों यही हो जाएगा। हमें बस एक ही देखना था, दूसरा तो हमें बाइंग हो ही जाएगा दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा दोस्तों, हमारा राइट आंसर हो जाएगा आयरनिंग। और यहाँ पर हमारा I prefer buying clothes made from synthetic fabrics, जो सिंथेटिक फैब्रिक से बने हुए क्लोथ्स होते हैं उन्हें मैं खरीदना प्रेफर करता हूँ दोस्तों। इसका मतलब ये हुआ। और I dislike spending my time in ironing, ironing में मैं अपना टाइम ख़राब नहीं करता हूँ दोस्तों, क्योंकि मैं क्या करता हूँ, सिंथेटिक फैब्रिक्स के बने कपड़े खरीदता हूँ दोस्तों। तो आयरनिंग ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे किसका, जीरंड का यूज होगा, तो जीरंड के साथ I N G लगती है दोस्तों। तो नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर आठ दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आ भी सकता है दोस्तों आपके एग्जाम में। Supply the correct question tag for the following. तो दोस्तों जो हमें दिया है I am right, इसके लिए हमें करेक्ट क्वेश्चन टैग देना है, क्वेश्चन टैग बनाना है दोस्तों। क्या होगा दोस्तों ये हम बता देते हैं दोस्तों। तो इसमें क्या होता है दोस्तों, क्वेश्चन टैग बनाने के लिए दोस्तों अगर जिसका हमें क्वेश्चन टैग बनाना है दोस्तों, तो अगर तो अगर वो दोस्तों पॉजिटिव है, अगर वो पॉजिटिव सेंटेंस में है तो हम क्या करेंगे, उसे नेगेटिव बना देते हैं। क्वेश्चन टैग में क्या कर देते हैं, उसे नेगेटिव कर देते हैं। और अगर नेगेटिव होता है दोस्तों तो हम उसे क्वेश्चन टैग में क्या कर देते हैं, पॉजिटिव कर देते हैं। और क्या कर देते हैं दोस्तों, पॉजिटिव कर देते हैं। इसके साथ ही दोस्तों मैं बता दूं, इसमें क्या करते हैं हम, जो ऑब्जेक्ट होता है ना उसको हम हटा देते हैं। जो ऑब्जेक्ट होता है उसको हम हटा देते हैं दोस्तों। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे बात करूँ, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे एक सेंटेंस दूं आपके लिए और बताऊं तो वो कैसे बनेगा दोस्तों, वो हो जाएगा कुछ इस तरह से, जैसे you are a teacher दोस्तों। अगर मैं इसका क्वेश्चन टैग बनवाऊं, you are a teacher, you are a teacher दोस्तों, इसका अगर मैं आपसे क्वेश्चन टैग बनवाता हूं दोस्तों तो इसका जो क्वेश्चन टैग होता होगा वो क्या हो जाएगा, are, are ant, aren't you, aren't you दोस्तों। क्या हो जाएगा, आरंट you दोस्तों। आपने देखा ना ए टीचर गायब हो गया, ए टीचर क्या हो गया, और जैसा कि मैंने बताया अगर पॉजिटिव है तो वो नेगेटिव हो जाएगा, और अगर नेगेटिव होता है तो वो पॉजिटिव हो जाता है। तो दोस्तों ये क्या था, पॉजिटिव था, तो पॉजिटिव से ये नेगेटिव कर दिया, नॉट लगा दिया दोस्तों। तो आरंट you, aren't क्या हो जाएगा, यू दोस्तों। तो इसके अकॉर्डिंग, और साथ में क्वेश्चन मार्क तो लगेगा ही, क्योंकि क्वेश्चन टैग आ रहा है तो क्वेश्चन मार्क लगना ही लगना है दोस्तों। तो इसी के अकॉर्डिंग दोस्तों जो आपका क्वेश्चन में दिया गया है I am right, I am right, तो इसका क्या हो जाएगा दोस्तों, ठीक मतलब वही हो जाएगा, ठीक उल्टा हो जाएगा दोस्तों। क्या हो जाएगा, हमारा जो इसका हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, are aren't aren't I, aren't I दोस्तों। और लास्ट में क्या बनेगा, क्वेश्चन मार्क। तो इसके अकॉर्डिंग कौन से ऑप्शन में दिया है, question number option number C में दिया, तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा हमारा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो इससे रिलेटेड अगर और भी कोई क्वेश्चन आएगा तो आप मुझे लगता है कर लेंगे, जैसे कि मैंने एक एग्जाम्पल देके भी आपको समझा दिया था दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो दोस्तों अगर आपको पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, क्योंकि दोस्तों मैं बार बार कहता हूँ शेयर करने से हमारी नॉलेज बढ़ती है दोस्तों, इसलिए हमें अपनी नॉलेज शेयर करनी चाहिए दोस्तों। और अगर आप चैनल पर नए हैं दोस्तों तो चैनल को क्या कर लेंगे, सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। हमारी लेटेस्ट वीडियो तुरंत पाने के लिए दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, और अपनी परीक्षा की तैयारी को थोड़ा आसान बनाने के लिए दोस्तों मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि आपको बिल्कुल अच्छे क्वेश्चन लेकर आऊँ, एक्सपेक्टेड हूँ, और या फिर प्रीवियस क्वेश्चन जैसे कि मैं आपके लिए लेकर आया ही हूँ TGT English के लिए दोस्तों। ये जो हम क्वेश्चन करा रहे हैं किसके लिए करा रहे हैं दोस्तों, TGT English के लिए क्वेश्चन, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो है TGT English के वही हम लेकर आए हैं दोस्तों। तो वही प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हम आपके लिए करा रहे हैं दोस्तों। Which option displays the correct passive formation of the following sentence. तो दोस्तों करेक्ट पैसिव फॉर्मेशन हमें ये एक्टिव वॉइस में दिया है दोस्तों, तो इसे हमें पैसिव वॉइस में चेंज करना है। तो दोस्तों क्या दिया है, it is impossible to do this दोस्तों, it is impossible to do this दोस्तों। इसका हमें क्या करना है, हमें पैसिव वॉइस में चेंज करना है। ये तो एक्चुअली एक्टिव वॉइस में दिया है, अब हमें पैसिव वॉइस में चेंज करना है। तो दोस्तों क्या इसका डूइंग this, actually दोस्तों इसका एक ऑप्शन भी नहीं दिख रहा, थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं जिससे कि इसका दूसरा भी ऑप्शन जो लास्ट ऑप्शन है वो भी दिख जाए दोस्तों। तो दिख गया दोस्तों। तो इसका क्या होगा दोस्तों, पैसिव वॉइस वो हमसे पूछा गया है दोस्तों। तो दोस्तों अगर आपने पैसिव वॉइस के बारे में पढ़ा है दोस्तों तो आपको एक चीज़ तो बहुत अच्छे से पता होगी, क्या दोस्तों, जो इसमें वर्ब होती है, जो इसमें वर्ब होती है पैसिव में, एक्टिव में जो वर्ब होती है वो चाहे फर्स्ट फॉर्म में हो, सेकंड फॉर्म में हो, थर्ड फॉर्म में है, लेकिन पैसिव में क्या होती है दोस्तों, थर्ड फॉर्म में बदल जाती है। पैसिव में क्या हो जाती है, थर्ड फॉर्म में चेंज हो जाती है। तो इसमें दोस्तों do, do एक वर्ब ही तो है दोस्तों, तो डू का डन जिसमें होगा वो मोस्ट प्रोबेबल चांसेस हैं कि उसका आंसर हो सकता है, लेकिन डूइंग वाला ये तो नहीं होगा दोस्तों, ये हो सकता है। और दिस मस्ट नॉट, ये मस्ट आ गए तो दोस्तों वैसे ही गलत हो जाएगा, इम्पॉसिबल तो खा ही गया है तो ये तो गलत हो जाएगा। This can not be done, ये भी नहीं होगा दोस्तों, can not आ गया दोस्तों। तो इसके अलावा जो इसके अकॉर्डिंग जो आंसर होगा वो हमारा क्या हो जाएगा, this is impossible to be done दोस्तों। देखिए आप वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी दोस्तों, this is impossible to be done दोस्तों। तो कई बार ऐसा होता है क्वेश्चन के आंसर हमें जब पता नहीं होते हैं ना दोस्तों, तो हम थोड़ा एक एक ऑप्शन देख लेते हैं, उससे हमें पता चल जाता है, एलिमिनेट कर सकते हैं दोस्तों। हो सकता है कि एलिमिनेट करके हमें आंसर मिल जाए। जैसे कि दोस्तों ये तो हो नहीं सकता दोस्तों, जैसे कि मैंने बताया वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है, यहाँ पे ए भी नहीं हो सकता, चौथा भी नहीं हो सकता, तो एक ही बचा, तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा हमारा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इस टाइप से आप कई क्वेश्चनों को एलिमिनेट करके भी कर सकते हैं सॉल्व दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11 ये रहा आपके सामने दोस्तों। Which option displays the correct change of the following into reported speech या इनडायरेक्ट स्पीच में हमें चेंज करना है दोस्तों। तो डायरेक्ट स्पीच में ये दिया है, हमें इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करना है दोस्तों। तो दोस्तों आप क्वेश्चन को देख के ही समझ गए होंगे दोस्तों कि ये जो क्वेश्चन है, ये जो आपका क्वेश्चन है दोस्तों, जो डायरेक्ट वाला सेंटेंस है, ये कौन सा सेंटेंस है दोस्तों, असर्टिव। ये कौन सा है दोस्तों, असर्टिव। जैसा कि दोस्तों आपको पता होगा जो डायरेक्ट सेंटेंस होते हैं, जो सेंटेंस होते हैं वो लगभग पांच प्रकार के होते हैं दोस्तों, चार से पांच प्रकार के होते हैं। पहला तो असर्टिव होगा, फिर इंटेरोगेटिव हो गया दोस्तों, असर्टिव हो गया, फिर उसके बाद दोस्तों इंटेरोगेटिव हो गया, फिर हमारे इम्परेटिव आ जाते हैं, एक्सक्लेमेटरी आ जाते हैं, ऑप्टेटिव आ जाते हैं दोस्तों। इस तरह से पांच प्रकार के सेंटेंस होते हैं दोस्तों, आपने पढ़े होंगे। तो दोस्तों ये जो है ये असर्टिव टाइप का है, ये कौन सा है, असर्टिव है दोस्तों। तो इसमें हम क्या करते हैं दोस्तों, इसमें अगर ये प्रेजेंट टेंस में दिया है तो दोस्तों हम वैसा का वैसा ही रखते हैं, तो जिसमें सेड दिया है वो तो हमारा वैसे ही गलत हो जाएगा, वो तो हमारा वैसे ही गलत हो जाएगा दोस्तों। इसके अलावा नीरा सेस और दोस्तों कामा इन्वर्टेड कॉमा की जगह हम क्या लगाते हैं, दैट लगाते हैं, तो दोस्तों दोनों में लगा है दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों जो हमारा इसका सब्जेक्ट होता है वो हम कैसे चेंज करते हैं दोस्तों, आपने एक रूल पढ़ा होगा सन बटे एक सौ तेईस दोस्तों, सन बटे एक सौ तेईस मतलब अगर सब्जेक्ट हमारा फर्स्ट पर्सन है तो वो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होगा, और अगर सेकंड पर्सन है तो ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, थर्ड पर्सन है तो नो चेंज होगा दोस्तों। तो हमारे यहाँ पे जो सब्जेक्ट है वो फर्स्ट पर्सन है दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा फर्स्ट पर्सन में हमारा क्या क्या आता है, आई और बी हमारे फर्स्ट पर्सन है दोस्तों। तो यहाँ पे आई दिया है दोस्तों, तो आई हमारा सब्जेक्ट में चेंज होगा नीरा। अब नीरा एक कोई लड़की है दोस्तों, तो अगर लड़का होता तो उसके लिए हम ई ही यूज करते, और क्योंकि लड़की है तो इसलिए हम सी यूज करेंगे। तो सी किसमें है दोस्तों, इसमें है, और इसमें आई का आई लिख लिया, तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा हमारा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, she goes for a walk every morning दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12 ये रहा आपका आपके सामने दोस्तों, देख लेते हैं दोस्तों। तो next question, you are required to rearrange these parts which are labeled P, Q, R and S to produce the correct sentence. So दोस्तों हमें कुछ ऑप्शन दिए गए हैं P, Q, R, S, इन्हें हमें क्रम से लगाना है, एक सेंटेंस पूरा सही से बनाना है दोस्तों। तो दोस्तों कहीं ना कहीं पहला तो आपको वैसे ही दिख गया होगा, पहला तो आपको एच से तो कोई सेंटेंस शुरू नहीं होता है, ऑफ से भी नहीं, फॉर से भी नहीं, तो वो दा से ही शुरू होगा, the conservation status of plants and animals, तो कहीं ना कहीं एस वाला ही होगा। जो एस के अलावा जो ऑप्शन है क्यू वाला ये नहीं होगा, पी वाला हमारा नहीं होगा दोस्तों।
इसके अलावा दोस्तों जो होगा एस के बाद क्या आना चाहिए हम देख लेते हैं दोस्तों। जब इन सारे ऑप्शन को जब आप पढ़ेंगे ना तो अपने आप मतलब आपकी समझ में आ जाएगा क्या क्या हो सकता है दोस्तों। तो the conservation status of plants and animals is one of the most, जाहिर सी बात है। इसके बाद क्या आएगा, इज आएगा दोस्तों, इज आएगा तो इज किस में है, पी में है दोस्तों। तो एस के बाद पी है दोस्तों। अब उसके बाद क्या आ जाएगा, अब जब हमें एस के बाद पी मिल गया और इसमें आर दिया तो ये तो वैसे ही गलत हो गया। अब एक ही ऑप्शन बचा तो इसके अकॉर्डिंग ऑप्शन नंबर ए ही हमारा क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। और वैसे भी अगर आप पढ़ना चाहें तो देख सकते हैं दोस्तों हमारा क्या हो जाएगा, use indicators for assessing the condition of ecosystem and their biodiversity. तो क्यू हमारा बाद में आएगा, ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, S P R Q, S P R Q हमारा क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का दोस्तों। Option number A will be the right answer. अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने दोस्तों, देख लेते हैं क्या कह रहा है। Choose the following, choose the correctly punctuate sentence out of the following, what do you want young woman the old man said दोस्तों। तो इसे एक करेक्ट पंक्चुएट सेंटेंस में हमें चेंज करना है दोस्तों। तो आपको पता है अगर हम इसे करेक्ट करना चाहेंगे तो दोस्तों the old man, the old man के बाद हमें क्या लगाना होगा, कामा, और फिर इन्वर्टेड कामा लगाना होगा। इन्वर्टेड कामा में हम रिपोर्टेड स्पीच को बंद करना होगा दोस्तों। ऐसे होता है दोस्तों। जो इसमें दोस्तों कामा लगा है लेकिन यहाँ पे इन्वर्टेड कामा लगा है, ये तो गलत हो जाती है बात दोस्तों, ये क्या हो जाती है, गलत बात हो जाती है दोस्तों। लेकिन इसमें क्या है दोस्तों, ये वाला हमारा क्या है दोस्तों, जो ऑप्शन नंबर डी दिया है दोस्तों, इसमें क्या दिया है, इसमें भी दोस्तों इसमें क्वेश्चन मार्क दिया है, बिल्कुल सही है। लेकिन इसमें क्या होना चाहिए दोस्तों, जहाँ पे कामा इन्वर्टेड कामा होना चाहिए वहाँ पे नहीं है दोस्तों, यहाँ पे नहीं होना चाहिए, यहाँ पे तो फुल स्टॉप होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे कामा दिया है तो ये हमारा गलत हो जाता है। तो इसके अकॉर्डिंग जो एक ही ऑप्शन बचा है ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा हमारा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। Option number C will be the right answer. अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14 ये रहा आपके सामने, देख लेते हैं क्या कह रहा है दोस्तों। Dash did the teacher enter the classroom then the student stood up. तो जैसे ही टीचर एंटर करता है क्लासरूम में then student stood up, student क्या हो जाते हैं, खड़े हो जाते हैं। तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, ये हमसे पूछा गया दोस्तों। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, क्या बता दूं दोस्तों, जो नो सूनर है दोस्तों, यहाँ पे मैं डायरेक्टली आपको बता देता हूँ कि इसका जो आंसर होगा नो सूनर होगा। यहाँ पे क्या आ जाएगा, नो सूनर आ जाएगा। अब ये कैसे आएगा दोस्तों, मैं आपको बता दूं, ये जो नो सूनर है दोस्तों, ये एक क्या है दोस्तों, कोरिलेटिव कंजंक्शन है दोस्तों। ये एक क्या है, कंजंक्शन है, कौन सा है, कोरिलेटिव कंजंक्शन है दोस्तों। कोरिलेटिव ये कंजंक्शन है नो सूनर दोस्तों। और ये हमेशा दोस्तों शुरू में ही आता है, क्या आता है, बिगिनिंग में ही ये हमेशा आता है दोस्तों नो सूनर। तो इसके अकॉर्डिंग ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। और एक कब लगता है दोस्तों, जब जहाँ पर दो इवेंट्स का यूज होता हो दोस्तों, जहाँ पर दो इवेंट्स का, होती हो तो वहाँ पर इसका यूज होता है नो सूनर का दोस्तों, और शुरू में ही इसका यूज होता है दोस्तों, इसलिए नो सूनर हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। Option number A will be the right answer दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने दोस्तों, क्या कह रहा है देख लेते हैं एक बार। The assertive form of the given below sentence is dash, क्या होगी इसकी असर्टिव फॉर्म, ये हमसे पूछा गया है दोस्तों। कोई नहीं, हम बहुत ही आसानी से इसे बता देंगे दोस्तों। तो can we go out pitying, जो पहला जो हमारा दिया है what a pity we can not go out, हमें क्या करना है असर्टिव, ये इंटेरोगेटिव में दिया है, ये हमारा इंटेरोगेटिव में दिया है, लेकिन हमें असर्टिव में बनाना है, नॉर्मल सेंटेंस में बनाना है, हमें असर्टिव में बनाना है, अफर्मेटिव में बनाना है दोस्तों, ये कह सकते हैं आप। तो कैन बी, कैन जब शुरू में आ गया तो ये तो वही इंटेरोगेटिव ही हो गया और क्वेश्चन मार्क भी लगा है दोस्तों, ये तो इंटेरोगेटिव ही होगा, असर्टिव तो है नहीं दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों देख लेते हैं it is pity that we can not go, बिल्कुल ये हो सकता है दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी हो सकता है, लेकिन और भी देख लेते हैं, we can not pity going out, ये नहीं होगा दोस्तों। We pity the people who go out, ये भी नहीं होगा। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा ऑप्शन नंबर बी ही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट ये रहा आपके सामने दोस्तों, ये भी एक अच्छे लेवल का क्वेश्चन है दोस्तों, एक ही क्वेश्चन में कहीं ना कहीं तीन क्वेश्चन घुसे हुए हैं, आप समझ सकते हैं दोस्तों। देख लेते हैं, my work requires me to spread awareness about the kind of bullying prevent in a student's life, did you know that one out of dash five student is bullied by another. तो दोस्तों ये जो जहाँ पे हमारा फिल इन द ब्लैंक्स दिया है, इस ऑप्शन के अकॉर्डिंग हमें भरने हैं कि क्या क्या आएगा दोस्तों। तो out of dash five students, तो दोस्तों ईच फाइव स्टूडेंट्स तो नहीं होगा, one out of each five student तो नहीं होगा दोस्तों, तो ईच वाला तो वैसे ही गलत हो जाएगा। एवरी आएगा दोस्तों, क्या आएगा, एवरी आएगा, एवरी आना चाहिए, every five student, one out of every five students, तो यहाँ पे एवरी आ जाएगा, या तो ए होगा या फिर बी होगा। इसके बाद देख लेते हैं फिर dash students are scared of opening up to others about instance of bullying. दोस्तों ये यहाँ पे क्या होगा भाई दोस्तों, फ्यू तो हो नहीं सकता, फ्यू तो बहुत कम हो गया दोस्तों, फ्यू तो बहुत कम हो गया, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, मैनी आ जाएगा दोस्तों, क्या आ जाएगा, मैनी आ जाएगा। तो इसके अकॉर्डिंग बी में की तो फ्यू दिया है, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। Option number A will be the right answer दोस्तों। तो आज दोस्तों जो TGT English के क्वेश्चन थे इतने ही थे दोस्तों। तो दोस्तों TGT English के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन थे दोस्तों वो आपको कैसे लगे आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आपको परीक्षा का लेवल पता चला नहीं चला, परीक्षा में किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं ये आपको जानकारी मिल गई है। तो दोस्तों क्या करेंगे आप वीडियो को लाइक करेंगे, अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे, और अगर दोस्तों आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे हमारी लेटेस्ट वीडियो तुरंत पाने के लिए और अपनी परीक्षा की तैयारी को थोड़ा आसान बनाने के लिए। So thank you, thank you for watching दोस्तों।